हेलो फ्रेंड्स, आज जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, आज हम AHU के बारे में जानेंगे। AHU भाई ये एक इतना इम्पोर्टेंट पार्ट है HVAC System का, जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। इसमें अगर आपने आईटीआई किया है, डिप्लोमा या बीटेक किया है और आप किसी भी फील्ड में वर्क कर रहे हैं और आप अपने आप को ग्रो कराना चाहते हैं, सपोज आप अगले स्टेप पर जाना चाहते हैं, तो आपको HVAC System के बारे में पता होना चाहिए, फायर के बारे में पता होना चाहिए, काफ़ी चीज़ें हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आज उसी में से एक इम्पोर्टेंट है हमारा AHU। AHU क्या होता है? AHU होता है हमारा air handling unit. Air handling मतलब जिससे हम एयर को हैंडल करते हैं, एयर को कंट्रोल करते हैं, तो इसीलिए उसको हम AHU बोलते हैं। अभी AHU के अंदर भाई क्या-क्या चीज़ें होती हैं, AHU में काफ़ी चीज़ें होती हैं। AHU क्या होता है? AHU होता है एयर हैंडलिंग यूनिट। ये उसके बाद में क्या है कि जो हमारा AHU होता है वो, आ, मतलब वो दो तरह के होते हैं। तो दो तरह कौन से कौन से होते हैं, हैं जिसमें ए, एक जो ब्लोअर होता है कॉइल के आगे लगा रहता है, दूसरे में कॉइल के पीछे लगा रहता है। भाई यार ये कौन सी चीज़ होगी, कॉइल के पीछे कॉइल के आगे। एक जैसे हमारा FCU होता है, एक AHU होता है, तो दोनों एक ही चीज़ होती है, दोनों का नाम थोड़ा सा डिफरेंस है। तो ये, ये दो चीज़ें उसके अंदर होती हैं। उसमें और कौन सा क्या क्या मोटर होती है जी, एयर ब्लोअर होता है, है कूलिंग कॉइल होती है और एयर फिल्टर होता है। ये सारी चीज़ें जो मेन पार्ट होती है, एक पूरा उसका चारा कवर होता है, वैसे तो आउट की डक्ट होती है, बहुत सारे पार्ट होते हैं। जो अगर मेन मेन पार्ट्स की बात करें तो ये होते हैं। अभी थोड़ा सा इसमें आगे चलते हैं और हम थोड़ा सा समझ लेते हैं कि आज हम क्या-क्या, हम वो सारे पार्ट जानेंगे जो AHU के अंदर लगे रहते हैं और BMS building management system के अंदर भी यूज किए जाते हैं। तो इन सारे पार्ट्स को थोड़ा सा समझ लेते हैं, आपको बता देता हूं कि क्या है भाई, कैसे कैसे क्या होगा। हमारा देखिए भाई कंट्रोल वाल है, कंट्रोल वाल या बैलेंसिंग वाल क्या होता है, है ये सारी चीज़ें, ये समझो कि ये तेरह चौदह पॉइंट हैं। इन चौदह पॉइंट्स को हम सीखने वाले हैं और ये वीडियो इम्पोर्टेंट होने वाली है। और एक और इम्पोर्टेंट न्यूज़ है आपके लिए, हमारा HVAC का कोर्स, HVAC का कोर्स हमारा पंद्रह तारीख से, पंद्रह सितंबर से स्टार्ट होने वाला है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, Skilled Hindustan के नाम से ऐप होगा और उसको आपको डाउनलोड करना है और वहीं पर आपको वो कोर्स मिलेगा। आप इलेक्ट्रिकल में इंटरेस्टेड हैं, इलेक्ट्रिकल में अपने आप को आगे ले जाना चाहते हैं तो हमारा इलेक्ट्रिकल एडवांस कोर्स है, बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है, तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसको भी आप ऐप के द्वारा ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं थोड़ा सा अगले पेज पे और एक एक करके जो चीज़ें हैं ना उनको थोड़ा डिटेल में समझते हैं। ये क्या आ गया भाई? ये आ गया हमारा AHU। क्या आ गया? ये हमारा AHU है। AHU ऐसा दिखता है दोस्तों, AHU हमारा ऐसा दिखता है। इसमें है क्या क्या चीज़ें, ये क्या क्या चीज़ें हैं? ये भाई गोल गोल सा लगा हुआ है, ये क्या है, क्यों लगाते हैं इसको, क्या है, मतलब क्या देखते हैं इसके अंदर से? ये जो पाइप है, ये पाइप कौन सा है, क्यों लगाया गया है ये पाइप? ये मीटर सा है भाई, क्या काम करेगा ये मीटर, ये ये क्या चीज़ है? तो बहुत सारी चीज़ें हैं वो क्लियर होने वाली हैं आपकी। हो सकता है वीडियो लंबी और सोचें यार, अगर आप रियली सीखना चाहते हैं तो समझिए, समझिए, समझने की ज़रूरत है। तो हम बात कर रहे थे हमारे AHU के बारे में। AHU हमारा होता है एयर हैंडलिंग यूनिट। इसमें ये क्या है, ये वाला पार्ट क्या देख रहे हैं आप, फिल्टर है। ये वाला पार्ट हमारा फिल्टर है। ये देखो आप देख रहे हैं ये फिल्टर लगे हुए हैं। ये देखो इसमें चार फिल्टर लगे हुए हैं, एक दो तीन चार। छोटा AHU है। AHU की कैपेसिटी किस चीज़ में होती है? AHU की कैपेसिटी हमेशा CFM में होती है, CFM। जैसे हमारा AC होता है, हमारा AC है भाई, घर का AC है, कि, किस में होती है उसकी रेटिंग? टन में होती है, TR में होती है, कितने TR का है। बट इसकी कैपेसिटी किस में होती है? CFM में होती है। इसकी capacity CFM, cubic feet per metre, CFM होता है ये। तो भाई ये क्यों लगाते हैं, ये चीज़ क्या है, इसको इंसुलेटेड क्यों किया गया है? क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, क्वेश्चन बहुत सारे। अगर मैं इसी फोटो पर रोक के, इसी फोटो पर रोक के आपको बताऊं ना तो 10 मिनट लग जाएंगे चीज़ें बताने में और आपको समझने में। तो अगर आप कहते हैं तो अब हम रुकते हैं, अदरवाइज आगे बढ़ते हैं। तो ठीक है, तो थोड़ा सा और समझ लेते हैं चीज़ों को। तो एक हम्म, तो हमने सबसे पहले बात की भाई इसके अंदर एक मोटर होती है। पहले ये बाहर है, AHU का बाहर का आ, है, बाहर क्या क्या होती है इसमें, एक इन लाइन होती है, एक आउट लाइन होती है, दो लाइन इसके अंदर होती हैं और दोनों में ही ये देखो ये हमारे प्रेशर गेज और कहीं ना कहीं इसमें टेम्परेचर गेज भी लगा हुआ। प्रेशर गेज एक देखो, एक का ये लगा हुआ है, एक का ये लगा हुआ है, दोनों में ही प्रेशर गेज और टेम्परेचर गेज लगे हुए हैं। ये देखिए ये प्रेशर गेज लगा हुआ है हमारा। प्रेशर गेज में ये वाल क्यों लगा हुआ है भाई?
ये वाल क्यों लगा हुआ है पता है आपको? ये वीडियो आप लोगों को पता है, ये हमारे जो HVAC का कोर्स है ना उसकी वीडियो है जो आप लोगों को मिल रही है अभी फ्री में। जो HVAC की ये पेड कोर्स की है जिसकी फीस चार हज़ार रुपये है, उस कोर्स की वीडियो है जो आपको फ्री में मिल रही है अभी। ये हमारा वाल होता है भाई, वाल की क्या ज़रूरत है जी यहाँ पर? भाई अगर ये तुम्हारा इस लाइन में ना हमेशा प्रेशर रहता है, ये मेन लाइन से जुड़ी रहती है, अगर इस लाइन में हमेशा प्रेशर रहेगा, किसी वजह से ये मीटर तुम्हारा खराब हो गया तो क्या करेंगे, चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी इसको, इसको चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगी, सीधा खोल के चेंज नहीं कर सकते, ये तो ये वाल बंद करना पड़ेगा। तो ये वाल है, ये वाल इसीलिए दिया गया है, इसको बॉल वॉल बोलते हैं। ये हमारा मीटर है, प्रेशर मीटर है, ये टेम्परेचर मीटर है। टेम्परेचर मीटर को भी खोल लेंगे तो पानी निकल जाएगा, नहीं दोस्त, इसमें ऐसी सेटिंग होती है कि टेम्परेचर मीटर को खोल लेंगे, टेम्परेचर गेज, गेज मीटर नहीं बोलेंगे, मीटर तो टेम्परेचर गेज को खोलेंगे तो पानी नहीं निकलता है, ये ये इसकी बॉडी से टच रहता है और वहीं से हमें टेम्परेचर सेंसिंग देता है, ठीक है। कभी ऐसा नहीं हो जी इसको भी खोल लेंगे तो इसमें तो वाल नहीं दे रखा, तो इसमें वाल की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि पानी डायरेक्ट इसके जो पॉइंट होता है वहाँ तक नहीं जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट है, कोई जल्दी सी बताएगा नहीं आपको, हमारे कोर्स में वो सारी चीज़ें बताई जाती हैं। ये भाई इंसुलेटेड क्यों किया गया है? कई जगह तो सर ब्लैक ब्लैक लगा रहता है, ये स्टील वाला क्यों लगा दिया? इसके अंदर, इसके अंदर इंसुलेशन लगा हुआ है प्रॉपर और उसको फिर डबल इंसुलेटेड किया गया है लॉन्ग लाइफ के लिए। वो वाली चीज़ फट जाती है, ये थोड़ा सा लंबा चलता है, ठीक है। तो फिल्टर है जी, फिल्टर लगाने की क्या ज़रूरत है भाई? हम किसी को भी भाई हम क्या देते हैं, एक फ्रेश एयर, फ्रेश मतलब साफ सुथरी एयर, और एक टेम्परेचर, एक टेम्परेचर, दो चीज़ें हम देते हैं। तो साफ सुथरी एयर के लिए क्या होगा, बाहर की जो डस्ट होगी ये इसके नीचे क्या होती है, हमारी कूलिंग कॉइल होती है। इसके नीचे फिल्टर को हम हटाते हैं ना तो इसके नीचे हमें कूलिंग कॉइल निकलती है। कितने दिन में इसको क्लीन करना चाहिए? इसको हर हफ्ते साफ किया जाता है। फिल्टर दो तरह के होते हैं, एक वॉशेबल, एक नॉन वॉशेबल। तो ये इसमें जो ज़्यादातर फिल्टर यूज किए जाते हैं वॉशेबल फिल्टर यूज किए जाते हैं। तो फिल्टर निकलता है हर हफ्ते, इनकी क्लीनिंग होती है, ठीक है। इसके नीचे जस्ट कॉयल होती है, इसके नीचे जस्ट कॉयल होती है। ये क्या देख रहे हैं ये भाई, ये क्या है जी? ये ये डक्ट है, यहाँ से एयर आएगी अंदर, यहाँ से एयर को खींचेगा, फिल्टर में से फिल्टर होगी, इसके अंदर जाएगी, ब्लोअर खींचेगा उसको, सेंट्रीफ्यूगल ब्लोअर लगा रहता है इसमें, और इस डक्ट के अंदर भेज देगा, इस डक्ट के अंदर, इस डक्ट के अंदर भेज देगा। डक्ट में एक कपड़ा सा क्या लगा हुआ है जी, ये कपड़ा सा क्या लगा हुआ, कैनवास बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं कैनवास। ये जो कपड़ा सा लगा रहता है, क्यों लगाते हैं? जो हमारे ये जो एच की वाइब्रेशन आगे नहीं जाए, इसलिए इसको हम यूज करते हैं। ये शीशा सा क्यों लगाते हैं? भाई हमारी मोटर वगैरह है सही से चल रही है तो हम शीशे के अंदर से देख लेते हैं उसकी बेल्ट तो नहीं टूट गई है, सही तरह से चल रही है कि नहीं चल रही है। क्योंकि इसके जब जो ये डोर ओपन करते हैं तो इसके अंदर एक डोर लिमिट स्विच लगा रहता है, जिसको खोलते ही मोटर अपने आप बंद हो जाती है, हमारा जो सर्कुलेशन है एयर का कुछ देर के लिए रुक जाएगा। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि भाई सब कुछ ठीक है, तो इसलिए ये ग्लास लगा के रखते हैं। तो यहाँ देखो एक फोटो के अंदर ही हमने बहुत सारी, नीचे भी देखेंगे ना, ये देखो काले काले लगे हुए हैं इसके नीचे, इनको क्या बोलते हैं? वाइब्रेशन पैड बोलते हैं इनको। वाइब्रेशन पैड प्लास्टिक के आ, कुछ लगा देते हैं जिससे कि नीचे वाइब्रेशन न जाए। तो कितनी चीज़ें सीखी, काफ़ी चीज़ें सीखी। अब थोड़ा सा थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। भाई हमने अपना पॉइंट नंबर वन वाल बताया था आपको, बैलेंसिंग वाल क्या होता है? बैलेंसिंग वाल एचयू के अंदर हम इसको लगाते हैं। ये देखिए ऐसे व्हील सा होता है, यहाँ देखेंगे एक व्हील है, ये पानी के फ्लो को कम और ज़्यादा करते हैं। जब हम जब हम एक डिज़ाइन करते हैं एक एचयू में कि इसको मैं कितना पानी चाहना चाहिए, तो पानी को कैसे नापते हैं? पानी को नापते हैं जी गैलन पर मिनट, जीपीएम। पैनल को जीपीएम में नापते हैं, गैलन पर मिनट, कि मेरा पानी एक मिनट में कितना जा रहा है, कितना जाना चाहिए। ये जो डिजाइनिंग टीम होती है ना, प्रोजेक्ट वाली टीम होती है, उसका काम होता है। डिजाइनिंग इंजीनियर ये डिजाइन करते हैं कि कितना जीपीएम आना चाहिए। तो इस वाल को बार बार छेड़ना नहीं है, खोलना नहीं है, बार बार छेड़ना नहीं है, खोलना नहीं है, उस बाल को ऐसे कैसे रहने देना है ये, क्योंकि वो जीपीएम को सेट करने के लिए है, गैलन पर मिनट, ठीक है, गैलन पर मिनट जीपीएम को सेट करने के लिए, उसको छेड़ना नहीं होता। नॉर्मल वाल नहीं होता वो, वो बैलेंसिंग वाल होता है। कहाँ लगा रहता है भाई वो? इंटरव्यू पूछेगा क्वेश्चन, बताओ कहाँ लगा रहता है ये वाल? ये हमेशा आउटलाइन में ही लगा रहेगा। इसकी पहचान है ना, लाइन देख के भाई जो एक्सपीरियंस वाले होते हैं लाइन देख के बता, अरे ये इन है, ये सर कैसे पता लगा आपको, उसने वो दबा के रख लिया अपने पास, नहीं ये बता दिया तो भाई मेरी वैल्यू कैसे रहेगी, अरे भाई मेरे सर तो ना लाइन देख के बता देते हैं कौन सी इन है कौन सी आउट है। भाई कोई भी बता देगा, आप भी बता दोगे आगे से। तो बहुत ही यूनिक चीज़ें हम बताते हैं वहाँ पे, बहुत ही यूनिक चीज़ें, समझ रहे हैं ना आप। अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि कहाँ कहाँ लगती हैं, देख लेते हैं कहाँ कहाँ लगती हैं। ये देखो ये हमारी लाइन है, ये देखो पानी आउट गया है ना, ये देखो ये इन आया है, ये हमारा यहाँ पर हम देखेंगे एक, एक हमारा ये इन आया है, यहाँ आ गया पंप के अंदर से, यहाँ से चला गया आगे। ये लगा हुआ है हमारा बैलेंसिंग वाल। क्या लगा हुआ हमारा, ये देखो इस फोटो में और थोड़ा सा क्लियर दिख रही होगी आगे वाले में आपको, ठीक है। तो ये क्या लगा हुआ हमारा बैलेंसिंग वाल। एक बार कंपनी ने सेट कर दिया ना, छेड़ना नहीं है भाई, फिर उनको लगेगा भाई कहीं कोई कुछ दिक्कत हो रही है तो जीपीएम चेक किया जाता है कि सही है, गड़बड़ है, क्या दिक्कत हो रही है। हमारे आपकी बस की बात नहीं है, हमें नहीं छेड़ना है ज़्यादा उसको, ये आउटलाइन में ही होगा, ठीक है। और भी बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो बताने वाले हैं आप लोगों को। तो ये देखो, ये लगा हुआ, ये लगा हुआ, ये मतलब ये वाल है, इसका भी बात करेंगे, बटरफ्लाई वाल बोलते हैं इसको, आगे इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे हम लोग, ठीक है। ये देखो ये लगा हुआ है, वो कौन सा था, सिल्वर जैसी लाइन थी जी, कौन सी लाइन में लगा था भाई, चिलर में, चिलर में कौन सी लाइन में लगा था, वो चिल्ड वाटर लाइन में था। ये कौन सी में है, ये देखो हरी हरी लाइन है, ये है सिल्वर, ये वाली है चिल्ड वाटर लाइन, ये है कंडेंसर लाइन, ठीक है। ये देखो ये लगा हुआ कंडेंसर लाइन में वाल, ठीक है। तो वाल देखते ही समझ जाओ कि वो आउटलाइन है, ठीक है। अब समझदार हो रहे हो दोस्तों आप भी। ये देखो ये चिल्ड लाइन में लगा हुआ, ये देखो यहाँ पर ये लगा हुआ है। ये पंप हैं हमारे, दो तरह के पंप लगते हैं, primary pump, secondary pump, primary pump, secondary pump, बहुत सारे पंप लगते हैं। हाँ एक चीज़ ये देखो, ये वीएफडी है, वीएफडी है, सेकेंडरी में लगती है, ये पावर सेविंग करती है, ऑटोमेशन में काम करती है, बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। मोटर की लाइफ डबल हो जाती है इससे। बीएमएस कंट्रोलिंग, बीएमएस में यूज करते हैं इसको हम। प्रेशर से कंट्रोल करेंगे, हमारा प्रेशर होता है ना, उसके हिसाब से कितना तेज़ चलना है, कितना स्लो चलना है, वो डिसाइड करती है। ये अभी दिखाया था यार, अभी दिखाया था ना आप लोगों को वॉल, हाँ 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 बिल्कुल, बटरफ्लाई वॉल अभी जो दिखाया था ना में, वो यही होता है बटरफ्लाई वॉल। ये देखो बटरफ्लाई, ये पतली सी होती है, ये देखो पतली सी पत्ती होती है, ये ये ऐसे राउंड होती है, पतली सी पत्ती होती है, बीच में ये देखो ये इस तरह ये लगा हुआ है, देखो ये देखोगे ना, ये मोटा मोटा यहाँ दिख रहा है, ये बीच में लगा हुआ है। इसको इधर करेंगे पूरा बंद हो जाएगा, इधर करेंगे खुल जाएगा। बटरफ्लाई वाल बोलते हैं इसको, ठीक है। अब आगे और आगे देखो, पढ़ लो यार, पढ़ लो, कहाँ लगाते हैं, क्या है। इन और आउट दोनों लाइन में लगा देते हैं। हमारी जितनी भी इन और आउट की लाइन होती है सारी लाइनों में लगता है। इसको मेंटेनेंस वॉल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मेंटेनेंस वॉल इसी को बोलते हैं।
ये देखो, ये पहले ही मार्क किया हुआ है जी, हमने पहले ही इसको मार्क किया हुआ है। ये देखो यहाँ पर है, ये थोड़ा सा और बता देता हूँ। ये देखो, ये रहा हमारा, ये लगा हुआ, ये लगा हुआ, ये लगा हुआ, इन और आउट ऐसा नहीं है, इन और आउट दोनों लाइनों में लगा रहेगा। मेंटेनेंस करना होगा जब इसको करते हैं। इसको ना पंद्रह दिन में एक बार, अगर आपको ना ये तो खुली ही पड़ी रहती है, पंद्रह दिन में एक बार इसको ऑपरेट, दो तीन चार बार ऑपरेट करके इसको देखना चाहिए। जब ऑपरेट कर रहे हो तो आपके पंप्स वगैरह सारे बंद हों, नहीं पंप भाई आपने पूरी जो लाइन ही बंद कर दी, पंप पे प्रेशर पड़ेगा। कुछ चीज़ें हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट हैं और इम्पोर्टेंट लोगों को ही वो चीज़ें पता होती हैं। आप भी वो इम्पोर्टेंट पर्सन बनने वाले हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना? कुछ कन्फ्यूजन है तो बताओ, कुछ कन्फ्यूजन है तो बताओ। कहाँ बताना है जी? कमेंट में बता दो यार, कमेंट में बता दो, ठीक है। ये देखो यहाँ पर भी हमारे बटरफ्लाई वॉल हमारे लगे हुए हैं। ये देखो, ये है हमारी जो कंडेंसर लाइन थी, कंडेंसर लाइन में ये लगा हुआ है। ये देखो, ये एक ऐसे होता है, एक इसमें ऐसे निकला रहता है। तो इसको दबाते हैं, इसको दबाते हैं, इसको यूं देखिए यूं है ना, जैसे दो चीज़ें हैं, ऐसे यूं दबाएंगे इसको और फिर ऑपरेट होगा। हमारा पाइप यूं गया हुआ है और ये यूं लगा है ना, सीधा है तो ये खुला हुआ है। अगर हमारा पाइप है ये यूं है तो मतलब बंद है। ये भी इसको देख के भाई, अरे सर को तो पता है भैया कैसे ओपन है या क्लोज है। भाई ये सिंपल चीज़ें हैं, बिल्कुल बिल्कुल सिंपल चीज़ें हैं। और आप अपने आप को और थोड़ा सिंपल बनाना चाहते हैं, आप कॉल कर सकते हैं हमें किस नंबर पर, ये देखिए eight three six eight six three seven double three five, Skilled Hindustan का नंबर है। इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और कोई भी कोर्स है ना उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। इसमें हम अपने कोर्सेज में ना हंड्रेड परसेंट जॉब की गारंटी देते हैं। इलेक्ट्रिकल एडवांस कोर्स में तो होता ही होता है। HVAC में कोशिश करते हैं कि जो हम पंद्रह दिन में हम बोलते हैं कि लग जाएगी, उसमें बीस पच्चीस तीस दिन तक लग जाते हैं, क्योंकि HVAC की ओपनिंग थोड़ी कम होती है। बट उन लोगों के लिए HVAC course एक वरदान है जिन्होंने इलेक्ट्रिकल की नॉलेज है और आगे ग्रो करना चाहते हैं, जिन्होंने सुपरवाइज़र बनने का ड्रीम ले रखा है, एग्जीक्यूटिव बनना चाहते हैं, जो मैनेजर बनना चाहते हैं, जो बीटेक वाले लड़के हैं, डिप्लोमा वाले लड़के हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स इस वीडियो पे अच्छा आता है तो हम इसमें आप लोगों को कुछ चीज़ें फ्री में सिखाएंगे। अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा आता है, इस पर अच्छे व्यू मिलते हैं, अच्छे लाइक्स आते हैं, अच्छे कमेंट्स आते हैं, तो हम इसका दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा बहुत सारे पार्ट्स लेके आएंगे और आप लोगों को कोशिश करेंगे जिस हिसाब से आपका रिस्पॉन्स आता रहेगा उसी हिसाब से हम अपनी आगे की वीडियोस लेके जाते रहेंगे। अगर बहुत जल्दी सीखना चाहते हैं, बहुत जल्दी सीखना चाहते हैं, ये नंबर है, कॉल करो और मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी हमारे कोर्स के अंदर। और अगली वीडियो इसके रिस्पॉन्स के ऊपर डिपेंड करेगी। जय हिंद, जय हिंदुस्तान।